हेलो एवरिवन वेलकम टू मैं चैनल ऐस तू पहलना अपना प्रेजन टेंस कर चुक्के हैं जो के एट इडिकेडर दे इंग्लिश दे इसलिबस विच आपनों दिता हो है तो अपना अज जिदा टॉपिक है पास्ट टेंस तो अब आपका स्टार्ट कर देयां पास्ट टेंस देखो पास्ट टेंस है कि आपने को पास्ट टेंस है पूत्काल जाने के जो समा बीथ चुक्के है तो पास्ट टेंस जो है इस दी पंजाबी दी पहचान आपनों की है पंजाबी दे वाक दे अंत दे वे चापनों दिता होएगा आ ए ई ए तो पंजाबी दे वाक दे अंत आपानु की दिता होएगा आ ए ई जदू वी पंजाबी दे वाक दे अंत वे चैस्तना दिवाज आएगी तो अपानु पता चलेगा क्यों के टेंस दी गाल कर रहे हैं पास्ट टेंस दी जिमें ओ चला गया दे खुट चला गया पास्ट वेच गाल लेके पहले नहीं गया सी त राइट नहीं किती होई तो अब आपा इस दा में रूल देख देयां सब तो फर्स्ट टाइप है इस दी सिंपल पास्ट टेंस सब तो फर्स्ट जो टाइप आपानु दिती होई है कि यह सिंपल पास्ट टेंस तो इस दा जो में रूल है जाने कि जदू आपानू सिंपल सं Second form, second form of verb आपा यूज़ कर दे हैं, simple past देवेच, ते plus की आंदा है अपने को object, देखो जदो इस दा simple rule है ते इस देवेच कोई भी helping verb यूज़ नहीं किती जन्दी, जिमें आपा simple present tense दा rule किता सी, उस देवेच भी कीसी सिर्फ verb यूज़ कर दे सी हो थे, आपा verb दी first form नो second form, ऐस देवे चोवला फंडा नहीं कि तो अड़ेकोल subject singular है तो तुसी केड़े वली verb यूज़ करोगे, subject plural है तो तुसी केड़े वली verb यूज़ करोगे, तो अड़ा subject चाए singular है, चाए एक बचन है, चाए plural है, जाने के बवचन है, तो तुसी सिर्फ verb दी second form यूज़ करनी ह तो इस दा negative rule देख देया, तो negative rule इस दा की दिता है, अपानू subject plus did not, यह थे अपा helping verb यूज़ कर देया, तो एक गल त्यान देन वली है कि negative ते interrogative वेच वर्ब दी first form यूज़ कर देया, चाए इस दे main rule दे वेच second form यूज़ किता जन्द है, बट इस दे negative ते interrogative जो simple past tense दा rule ह उस वेच आपा वर्ब दी first form यूज़ कर देया, उस दा reason की है कि जो did यह थे article, यह एक ता helping verb है, यह helping verb यूज़ भी हूंदी है, ते do दी second form यूज़ की हूंदी है, did, तो देखो पहल नहीं आपा second form यूज़ कर रहे हैं, तो इसलिए आपा दुबारा second form यूज़ नहीं कर स सकते, ते इसलिए जदों भी जित्थे भी तुसी एक अपनो error correction भी आनी है, ते गलत्यान विच रख सकते हो कि जित्थे भी did दी गल होएगी, तो उत्ते तुसी की यूज़ करोगे, हमेशा वर्ब दी first form, तो इस दा rule की देख देया, negative दा, रूल है subject plus helping verb did not plus verb दी first form plus की लग object, उस तो बाद interrogative rule, देखो negative दी मैं तो पहचान दसी सी के helping verb देना लगाने, not, तो interrogative दी पहचान की है, कि जो तो article subject दित्ता होया है, subject तो पहलना, अपना helping verb दो यूज़ कर देया, तो अपना rule होई है, interrogative helping verb जो did है, subject तो पहलना, plus verb दी first form plus की दित्ता होया है, object तो लास्ट वेची की है, question mark, तो यह ता सी है, अपना simple past tense, first type CSD, अब अगे SD second type कर देया, past continuous tense, past continuous tense, देखो फिर जित्ते भी continue word दे, तो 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 आपकी यूज़ कर देया, verb दी first form देनाल, ing, पहचान से में, उत्ते की सी, present tense ही, तो तो आटिकल की दित्ता होया है, past tense, तो पहचान है, रियासी, रहीसी, रहेसी, रञ्यासन, आद, उस तो बाद rule है, subject plus, एस विच जो helping verb आपा यूज़ कर देया, was and were, जो helping verb यूज़ कीते हैं जान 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 जान, was and were, plus verb the first form देनाल की यूज़ कीता है, ing plus की दित्ता होया है, object, negative rule तो आटिकल की दित्ता होया है, subject plus helping verb was, not, were, not, plus verb the first form देनाल आई, ing plus subject, तो इन टारोगेटी विच की होएगा, जो helping verb यूज़ की होएगा, जो helping verb यूज़ की होएगा, इन न देनाल ए जदू subject होएगा, तो इन देनाल आपयाल पिंग पर की यूज़ करते हैं, was, उस्तो बाद दूसरे, जदू वी तो आन्वू subject प्लूरल दित्ता होएगा, दे वी आर यू ता एनना दिन आला आपकी यूज़ करते हैं इनना सब्स जदों भी अपने कुल इनना विच्चों कोई सब्जेक्ट आएगा या एक तु ज़्यादा चीद दिगा लोएगी ता आपका जो हैल्पिंग और भी यूज़ करते हैं जो आपकेड़े वली यूज़ करांगे वर क्लियर है सारे नूँ उस्तु बाद एस ही अपना पास्ट कंटिन्यूस टैंस देखो कुछ भी डिफिकल्ट नहीं या एक तु पहलना अपका या यूज़ करते हैं पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूस टैंस्ट पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूस टैंस past perfect continuous देखो perfect word आया है past perfect यह थे सिर्फ continuous word नहीं आएगा, इन्वं काट दो यह सिर्फ past perfect tense ता past perfect जित्त perfect word आएगा, उस ता meaning है, v3, वर्ब धहर्ड फोर्म आपः उज़ करनी है पहचान से में उत्ते presenceी ता चुका है, इत्ते past नदे रहुए था पहचान किया हुए हुए जक सी क्या था तो समय आपनों पता चलेगा कि दो रहिए past perfect tense दी ता अपना rule की है past perfect tense दा जो main rule है simple sentence दा subject प्लस है switch helping वर्ब यूज़ कर दे हैं हड head देनल की यूज़ कर दी है वर्ब दी third form दे प्लस की आएगा object देखो एक की helping वर्ब है चाहे आपनो subject singular हाई चाहे आपनो subject plural हाई जानी कि subject चाहे ता एक बचन है चाई बव बचन है ता आप उस दिनल सिर्फ की यूज़ कर देया है डी तो नेगटिव दा अपन रूल में तो अनुप पहल नहीं दास चुक किया कि जदो भी हैलपिंग वर्ब है तो उस दिनल सिर्फ की लगेगा नौट बाकी सारा रूल सेम है इंटेरोगे कलीर है सब नों और इस दिए लास्ट टैप करते आपज है लास्ट टैप अपको नोकी दिती है ये पास्ट प्रफेक्ट janus dasch पास्ट प्रफेक्ट इंटे खो दूनरों वर्ड अए नहीं तो नुल्न जे किया सी कर सकैंच तो भी perfect continuous fourth type वेच जामा गे ता जो भी third type है सिर्फ उस वेच जो helping वर्ब यूज़ कर देयां उस ते लकी लग जानते है बीन ता अपने को subject plus helping वर्ब की लग जानते है बीन ता अपने को subject plus helping वर्ब की लग देगी had been सिंस थे फॉर बारे मैं तो अनू पहल नहीं दास चुक्या सी कि सिंस नूँ अपने किते यूज़ कर देयां थे फॉर नू किते यूज़ करने हैं ते को सिंस नूँ अपने यूज़ करांगे जदू आपने कोल पॉइंट ओफ टाइम दिगाल होएगी एक तौनू निश्चत टाइम दित्ता होएगा के ओ काम कदों तों शुरू होके किन्ना टाइम तक चल्ले है 4 period of time एथे तौनू निश्चत टाइम है एथे तौनू अनिश्चत टाइम दित्ता होएगा में फार टू आर देखो फार टू मन्थ फार टू इयर ओ इयर पता नहीं आप अनू के केड़े वाले भी हो सकते हैं तू मन्थ आप अनू नहीं पता केड़े वाले भी हो सकते हैं उत्थे आपकी यूज कर देयां फॉर जित्थे आ निक्चत टाइम है जित्थे तो अनू प् प्रोपर दस्याग है कि केस टाइम तो इती रहा है निश्चत टाइम है तो उस दिनल आपकी यूज़ करांगे ता इस दा नाच्टिव रूल की वाएगा अनल देखो नाच्टिव रूल सिर्फ helping verb देनल नोट लगानेअ आपांसट पैका वहर ब्रपर ही यूज कर रहे है यहां यह थे भी helping verb तो बाद की आजेगा not ति बीन हों में आएगा subject plus had not been बाकी सारा सेम रहेगा plus verb दी first form देना लाई एंजी plus subject plus since for plus की लगजेगा time interrogative इच की होएगा interrogative दी एक ही पैजान है के सिर्फ helping verb भी subject तो पहलना यूज होएगी तो इत्थे आपा जो helping verb यूज कर रहे हैं में को की यूज कर रहे हैं head इसलिए अपने starting with head लगजेगा यह वाले head अपने subject तो पहलना लाएके आवाँगे उस्तु बाद बीन होएगा उस्तु बाद वरब दी first form देना लाई एंजी plus object plus की लगएगा since for the plus की दिफ्ताय आपने को time the last which की आजेगा question marks hope so तो अन्य वीडियो पसंद आई होएगी बात दो अपने friends ले आप शेयर करो जो first time visit कर रहे हो please subscribe my channel thank you to watching this video